हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एसोल सॉल्यूशन। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन सभी पॉइंट्स के बारे में, उन सभी परिणामों के बारे में, उन सभी प्रभावों के बारे में जब कि कोई एक एमएनसी किसी देश पे जाती है। तो बेसिकली लास्ट प्रीवियस वीडियो में जब मैंने आप लोगों को एमएनसी को पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया था कि भाई एमएनसी होती क्या है, बहुराष्ट्रीय निगम या पारराष्ट्रीय निगम हम किसे कहते हैं, तो उसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर हम प्रभावों की या परिणामों की बात करें तो बेसिकली इसको मोटे तौर पर दो भागों में ही विभाजित किया जाता है इसके प्रभावों को। पहला वे जो कि किसी देश की एमएनसी किसी देश पे जाती है, यानी फॉर एग्जांपल अमेरिका की कोई एमएनसी अगर भारत पे आती है तो उस एमएनसी का भारत पर आने पर क्या प्रभाव पड़ेगा। नंबर दो, दूसरा वे प्रभाव जब कोई किसी देश की एमएनसी किसी दूसरे देश पे जाती है तो जिस देश की वो एमएनसी है उस देश पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। और इसके ही अंदर बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं, इन सभी को आप लोगों को एग्जाम में अच्छी तरीके से लिखना आएगा। तो चले गए, ज़्यादा देर न करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को ये देखना होगा कि भाई जो ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं ये अगर किसी देश पे जाती हैं तो उस पर मेज़बान देश पर क्या प्रभाव पड़ता है। यानी मेज़बान आप सबको पता है जिस देश की वो कंपनी होती है उस देश के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो भाई जब बहुराष्ट्रीय कंपनी आप सबको पता होना चाहिए कि ये क्या करती है, ज्ञान, पूंजी, तकनीक और वस्तुओं का प्रबंधन एक देश से दूसरे देश तक लेके जाने में अपनी मुख्य भूमिका निभाती है। इसके साथ साथ ये वे कंपनियां होती है जिन्होंने विकसित देशों की पूंजी, उत्पादन क्षमता विकासशील देशों में पहुंचाने का काम किया है। ये भी पॉइंट आप लोगों को ध्यान से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर मूव करते हैं। इसके बाद में ये एमएनसी वे कंपनियां होती हैं जो विकासशील देशों में बाहर से निवेश की आवश्यकताओं को पूर्ति कराती है। सबसे पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है, एमएनसी ही एक वो ज़रिया होता है जिसके ज़रिए कोई विदेशी कंपनी अगर किसी देश में आती है तो वहाँ पर जो विदेशी निवेश है जिसे हम एफडीआई के रूप में देखते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, तो वो बढ़ाने का काम भी करती है। इसके साथ साथ में ये जो कंपनियां होती है, जो MNCs होती है, ये क्या करती है, अधिक वेतन देती है, हिसाब किताब में इनकी काफ़ी ज़्यादा ईमानदारी होती है और ये ज़्यादा करों की उत्तरदायी करती है कि आपको ये पॉइंट भी याद रखना है। और अगर हम बात करें कोई स्थानीय अगर कोई उद्यम है, कोई कंपनी है, कोई उद्योग है, तो उसके मुकाबले इसका जो रिकॉर्ड का जो डाटा है वो इसका बाकी सभी से बेहतर होता है। ये भी आप लोगों को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर मूव करते हैं। अगला पॉइंट है, बहुराष्ट्रीय कंपनी अपने कर्मचारियों को बेहतर सामाजिक सेवा, बेहतर सामाजिक जीवन, रोजगार के अधिक साधन और उसे और ज़्यादा आकर्षक रूप में लोगों को दिखाती है, जिसकी वजह से ज़्यादातर लोग इन बहुराष्ट्रीय कंपनी में काम करने के लिए उत्सुक होते हैं।
हमारे समाज में बहुत सी ऐसी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं जिसमें अच्छा वेतन दिया जाता है और अच्छा लाइफस्टाइल होने के कारण, अच्छे कार्यों के होने के कारण बहुत सारे लोग उसमें कार्य करने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। ये विकसित देशों में उन्नत प्रौद्योगिकी को विकासशील देशों तक ले जाने का एक सहारे का काम करती है या एक फ्लो का काम करती है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर मूव करते हैं। फिफ्थ नंबर पॉइंट है कि परंतु विकासशील देशों का मानना है कि ये जो कंपनी है, जो ये लागत वसूलती है, जो ये टैक्स वसूलती है, कर वसूलती है, ये काफ़ी ज़्यादा होते हैं और इसका जो तरीका होता है वो भी ठीक नहीं होता। विकासशील देशों में माना कि ये पूंजी, रोजगार और अन्य जो लाभ है वो उपलब्ध तो कराती है, परंतु जिन, जिस तरीके से ये लोगों से, जिस तरीके से ये लोगों से जो आ, कर वसूलती है, टैक्स वसूलती है, वो कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि वो एक अन्यायपूर्ण माना जाता है। और तो और आपको ये पॉइंट भी याद रखने हैं, इन कंपनियों के आने से विकासशील देशों में अगर हम देखें तो निर्भरता जो है वो ज़्यादा बढ़ गई है। अब ये अपने देश के उद्यम धीरे-धीरे ख़त्म करते जा रहे हैं विकासशील देश, और दूसरे देशों की जो ये कंपनियां हैं उन पर ज़्यादा निर्भर हो रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें ये देखने को मिलता है जो विदेशी कंपनियां हैं, जो MNCs है, वो देश की कंपनियों से ज़्यादा बेहतर रूप से सेवाएं प्रदान करती है और उनके कार्यकुशलता भी कहीं ना कहीं हमें अधिक दिखाई देता है। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है, विकसित देशों में स्थानीय विकास में बाधा डालने का काम हो रहा है, क्योंकि वे एमएनसी अपने देश को छोड़कर दूसरे देशों में जाकर लग रही हैं, जिस वजह से जो विकास उनके देश में होना चाहिए था अब वो एमएनसी अपने देश में ना करके जहां आज इसका व्यापार चल रहा है ये उन देशों में करने का कार्य कर रही है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है इस पॉइंट के अंदर। साथ ही साथ स्थानीय अगर हम बात करें उद्यम तो वो कमज़ोर हुआ है, साथ ही साथ औद्योगिकरण के रूप में आर्थिक जो ढांचा है वो भी कहीं ना कहीं कमज़ोर होता जा रहा है, आपको ये भी याद रखना है। इसके साथ साथ बहुत सारी बहुराष्ट्रीय कंपनियां ऐसी हैं जो लाभ कमाने वाले के रूप में ही सिर्फ देशों के अंदर जाती हैं, उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि उस देश में विकास हो या ना हो, उस देश का जीवन स्तर बेहतर हो रहा है या नहीं हो रहा, उनके एम्प्लॉयर्स को लाभ पहुंच रहा है नहीं। बस कंपनी ये सोचती है कि भाई हमें और हमारे जो शेयर होल्डर्स हैं उनको अधिक से अधिक किस प्रकार से लाभ मिले, उन्हें सिर्फ इस बात से ही मतलब होता है। चलिए अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। साथ ही साथ आपको जैसा कि मैंने बताया कि भाई विकासशील देशों में विकसित देशों से, विकासशील देशों में विकसित देशों में जो एमएनसी के थ्रू जो पैसा है वो बहुत ज़्यादा फ्लो होता है, और इसका एक अपोजिट भी है कि भाई जब ये यहाँ पर अपना व्यापार कर लेती है ये देश में, जैसे फॉर एग्जांपल यूएसए की कोई कंपनी थी, अब वो इंडिया में आके इस्टेब्लिश हुई, तो भाई इंडिया में जब वो आके लगी तो यहाँ पर उसने अपना इन्वेस्टमेंट किया और जो भी अब लाभ कमाएगी तो वो अपने देश भी लेके जाती है। तो लाभ तो दोनों को ही होता है, बट अगर हम देखें ज़्यादा लाभ तो विकसित कंपनी या विकसित देशों को अधिक लाभ मिलता है।
जो ये रेड कलर से मैंने आप लोगों के लिए हाईलाइट किया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। विकासशील देशों पर बहुराष्ट्रीय कंपनियों का बहुत सारे दूरगामी और साथ ही साथ बहुत सारे दुष्प्रभाव भी पड़े। इसमें आपका एडलमैन एक विचारक है, उन्होंने कहा है कि भाई बहुत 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 सी ऐसी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ होती हैं जो आमतौर पर बड़े स्तर का विकास स्तर खड़ा करने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से सिर्फ और सिर्फ वो उसको देश की अर्थव्यवस्था से कोई मतलब नहीं होता, उसका देश की अर्थव्यवस्था में भी कोई इतना ज़्यादा खास योगदान नहीं होता। और साथ ही साथ बहुत सारी कंपनियाँ क्या करती है कि भाई विकसित देशों की कंपनियाँ जो होती है किसी देश में अगर जाती है तो वो सिर्फ और सिर्फ अपनी पूंजी की जो आवश्यकता होती है उसको स्थानीय लोगों से सस्ते दामों पर काम करवा लेती है और अधिक से अधिक पूंजी कमाकर अपने देश में वो चली जाती है। फॉर एग्जांपल, एक कोई बीपीओ है जो अमेरिका का बीपीओ है, वो अगर किसी एक व्यापारी है आ, से अपना प्रचार करवाएगी या किसी एक व्यक्ति से अपना प्रचार करवाएगी तो अमेरिका के अंदर जो प्रति व्यक्ति आय है वो भारत की तुलना में बेहतर है, तो वहाँ पर उसे ज़्यादा पे करना पड़ेगा और इंडिया में उसे कम पे करना पड़ेगा। अगर वहाँ पर वो अपने व्यापार करने के लिए एक दिन में दस डॉलर भी खर्च करती तो यहाँ पर वही सेम काम अमेरिका के आदमी जो हमारे देश में अगर करवाना चाहे तो वो पाँच से सात डॉलर में ही करवा सकते हैं। तो ये काम अगर आप देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है एम MNCs के लिए। इसीलिए अब हम बात करेंगे एमएनसी की जो गृह देश पे प्रभाव पड़ता है। गृह देश का मतलब है जो अपना देश है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों की भूमिका अपने गृह देश पर काफ़ी ज़्यादा एक चिंता का विषय बन गई है। निसंदेह ये कंपनी गृह देश को तो लाभ पहुंचाती है, परंतु इससे अपने देश की जो अर्थव्यवस्था है उसमें प्रॉब्लम आती है, क्योंकि भाई अगर अपने देश की अर्थव्यवस्था में भी योगदान नहीं होता, इनको बस कंपनियों को लाभ मिलता है, क्योंकि अपने देश में अगर आप व्यापार करोगे तो आपको अपने देश में ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा, दूसरे देश में व्यापार करते तो वहाँ कम टैक्स में भी आपका व्यापार भी चल रहा है, सब कुछ हो रहा है। और साथ ही साथ क्या है, इसके अंदर आपके अपने देश में रोज़गार की समस्याएँ भी उत्पन्न होती है और इसके लिए भारी कीमत भी चुकानी पड़ जाती है। बहुत सारी बहुराष्ट्रीय कंपनियों के जो आलोचक हैं उनका कहना है कि भैया ये क्या है कि मजदूर संगठनों को वेतन बढ़ाने की मांग करने की बजाय अपनी जो भी उत्पादन सुविधा है वो दूसरे देशों में पहुंचाने का काम करती है। ये मजदूरों के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करती, अगर मजदूर इनके खिलाफ हो जाते हैं तो ये सारे मजदूरों को एक तरफ से हटा देती है और क्योंकि ये कंपनियां प्राइवेट होती है तो मजदूर इनकी शिकायत कहीं और कर भी नहीं सकते। और ऐसी स्थिति में हमें बहुत बार दिखता है कि भाई बेरोज़गारी पनपने लगती है गृह देश के अंदर और जो है मजदूरों की संख्या ज़्यादा होने लगती है, जिसकी वजह से जो काम है वो सस्ते दामों पर भी होने लगता है।
दूसरी बात आपको ये भी रख, याद रखनी है कि अनेक गृह देश में इन कंपनियों को विकासशील देशों की विदेश नीति संबंधित लक्ष्य प्राप्त करने में हथियार के रूप में देखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल किसी अमेरिका की कंपनी है कोई, अगर अमेरिका की जो भी सरकार है उनकी बातें अगर हम नहीं मानते तो अमेरिका की सरकार नाखुश होकर अपनी कंपनियों को अप, आपके देश से हटवा देगी और जितने भी लोग आपके देश के उस कंपनियों में काम करेंगे वो सारे के सारे बेरोज़गार हो जाएंगे। और इसी वजह से अगर हम देखें तो ये विदेश नीति के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है और बहुत सारे देश इसे एक हथियार के रूप में भी इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर ये पॉइंट भी आप लोगों के लिए है कि भाई बहुराष्ट्रीय कंपनी पूंजी, माल या फिर जो भी प्रौद्योगिकी तकनीकी है इसे एक देश से दूसरे देश हस्तांतरित तो करती है, लेकिन गृह देश जो होती है इसकी सरकारों द्वारा घरेलू अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए उठाए गए प्रभावों कदमों से ये बच जाती है। उदाहरण मैंने आप लोगों के लिए लिखा है कि ये उद्यम अपने ये अपने उद्यमों को अपने अमीर देशों को स्थानांतरित करके कठोर ऋण नीति से बच सकते हैं। फॉर एग्जांपल दे देता हूँ मैं आप लोगों को, इसे कोई अपनी कंपनी है अगर हमारे देश की है तो हमारी सरकार उससे ज़्यादा टैक्स वसूलती है, लेकिन विदेशी कंपनी है क्योंकि वो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने वाला है तो वो उसको हैंड ओवर कर देती है। उससे क्या होता है, वो कंपनी टैक्स से तो बच जाती है, लेकिन क्या है अब टैक्स तो देना ही पड़ेगा क्योंकि विदेशी कंपनी है, परंतु अब उसको हम ज़्यादा उसको प्रायोरिटी है जो गवर्नमेंट की ओर से ज़्यादा मिलती है क्योंकि ये एमएनसी है और ये विदेश की कंपनी है, तो सरकार इस पे पहले विशेष रूप से पहले ध्यान रखती है ताकि हमारी जो बाहर से फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है वो कहीं रुक ना जाए। इस वजह से कई विद्वान हैं जो एमएनसी की आलोचना करते हैं और वह यह बात भी बताते हैं कि इसने निर्भरता को बढ़ा दिया है और जो मानव कल्याण संबंधित अच्छे परिणाम है उसमें तो अच्छा प्रभाव हुआ है, लेकिन हमारी सरकार जो है दूसरों के ऊपर निर्भर होती जा रही है। निष्कर्ष की बात करें इस पूरे के पूरे क्वेश्चन की, तो निष्कर्ष इसके अंदर क्या लिखेंगे, बहुत सारे जो बहुराष्ट्रीय कंपनी है वो आर्थिक आर्थिक रूप से या फिर औद्योगिक रूप से या प्रौद्योगिकी रूप से विकास करने का तो साधन है, परंतु विकसित और विकासशील दोनों तरह के देशों को ये क्या कर रही है आजकल लाभ पहुंचाने का काम कर रही है, दोनों तरह के देशों को। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में इनकी जो भूमिका है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। गरीबी और पिछड़ेपन को मुक्त करवाने में इनकी भूमिकाएं बढ़ रही है क्योंकि बहुत सारे देशों में जाकर ये उन्हें रोज़गार दे रही है। और लेकिन बहुत सारे आज भी इनके आलोचक हैं MNCs के, जो कहते हैं कि ये कंपनियां दूसरे देश में जाकर बेरोज़गारी उत्पन्न कराकर पुराने जो उद्योग है उनको ख़त्म कराती है। और इसी तरीके से भाई ये जो टॉपिक है आप लोगों का परिणाम का, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का क्या परिणाम है, किसी देश में जाती है तो गृह देश पे भी और बाह्य देश पर भी क्या परिणाम है। I hope आज की इस वीडियो से आप लोगों को ये क्लियर हो चुका होगा। और इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अपने अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।